आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Good morning students, तो आज का मारा question क्या है? In standard 10th class Out of 40 students, 10 students use spectacles ठीक है, 10 बच्चों को चश्मा लगा हुआ है जिन में से 2 students के पास positive power है और 8 students के पास negative power है ठीक, and students अज यह question रिपीट हो रहा है, कोई इकतनी What defect of eyesight must do the most of the students suffer? यहां most होना चीज़ था, ठीक है? Do most of the students suffer from So देखो, most students को किस चीज़ से problem हो रही है? वो negative power का चिश्मा यूज़ कर रहे है 8 students negative power, 2 students positive power तो most students जो है, वो negative power का spectacles यूज़ कर रहे है यानि कि उनकी जो lens है, उसकी power negative है Negative power lens की कब होती है? जब वो lens concave हो या convex हो? देखो, यह concave lens है इसमें जो parallel rays आएंगी, यह diverge करती है और हमें appear होता है कि पीछे कहीं meet कर रही है यानि कि इसका focus कहा है देख सकते हो इसका focus यहाँ बन रहा है किस side? left side तो इसकी focal length जो है, यह distance left side पर ना पा जाएगा तो left side पर according to sign convention कुछ भी लो तो वो negative आता है, right side पर positive आता है इसका मतलब negative power lens का मतलब है उन बच्चों के पास concave lens का spectacles है तो concave lens का spectacles कोई क्यों लगाएगा वो इसको तब लगाएगा जब उसको myopia की problem होती है क्योंकि myopia की correction के लिए ही concave lens लगाए जाता है तो पहले ही तो हमने answer देख लिया यह और आप ज़स्ट देख लेते myopia होता क्या है तो देखो myopia is nothing but near sightedness मतलब उन बच्चों को पास की चीज देखने में दिक्कत नहीं होती पास की चीज दिख रही है लेकिन दूर की चीज है सही से दिखाई नहीं दे रही होती और इसका correction होता है concave lens का ठीक है क्या होता है हलका समय idea दे देता हूँ डेटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि one mark question है तो हो क्या रहा है यहां से जो है light rays आ रही है पर उनकी जो eyes है बहुत ज़्यादा power रखती है और बहुत जल्दी उसको converge कर रही है अब देखो जल्दी converge कर रही है तो एक काम करो तो तुम ही diverge करके भेज़ दो समझ पारियो मेरी बात अगर यह बहुत ज़्यादा इनको पास लाने की कोशिश करते है तो तुम ही इसको दूर करके भेज़ दो तो यह मैं इसे हलका सा condition दिखा रहता हूं कि यह ऐसा case बनने वाला था पर अब तुमने क्या किया है तुमने बीच में लगा दिया एक diverging lens अभी diverging lens क्या करेगा यहां से जो rays आ रही है इन rays कर से diverge कर देगा अब जो diverge हो रही rays है उनको तो आपको ज़्यादा पावर ही लगानी पड़ती तब जाके वो यहां पर बनेंगी तो अब notice करो वही case हमने handle कर लिया और image जो है यहां बन रही है इस तरीके से concave lens लगाने से myopia की problem जो है correct हो जाती है तो I hope यह question अब सबको समझे में आ गया होगा Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज राउनलोड करें doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर